एक बुड़े व्यक्ति की कहानी, गाव में एक बुड़ा व्यक्ति रहता था, वो दुनिया के सबसे बदकिस्मत लोगों में से एक था, सारा गाव उसके अजीबों गुरीब हरकत से ठक गया था, क्योंकि वो हमेशा उदास रहता था, वो लगातार शिकायत करता था और उससे जो भी मिलता उसका दिन अशुब हो जाता, उसके बगल में खुश रहना अस्वाभाविक और अपमान जनक भी था, इतना ज्यादा दुखी होने के वजए से उसने दूसरों में दुख की भावना पैदा की, लेकिन एक दिन, जब वो 80 साल के हुए, एक अविश्वस रहा था, और यहां तक की उसका चहरा भी तरो ताजा दिखाई पड़ रहा था, यह देखकर पूरा गाव उसके घर के सामने इकठा हो गया, और सभी ने बुड़े आदमी से पूछा की, तुम्हें क्या हुआ है? जवाब में बुड़ा आदमी बोला, कुछ खास नहीं, 80 स से मैं खुशी का पीछा कर रहा हूँ, और यह बेकार था, मुझे खुशी कभी नहीं मिली, और फिर मैंने खुशी के बिना जीने और जीवन का आनंद लेने का फैसला किया, इसलिए मैं अब खुश हूँ, सीख, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि खुशी का पीछा मत कर जीवन का आनंद लो